नमस्कार, मैं doctor Kunal Roy, consultant general physician and managing director Health for You multi speciality clinic. Health for You multi speciality clinic में हमारे पास कई स्पेशलिटी डॉक्टर्स अवेलेबल हैं। पहला डॉक्टर नीतीश कौरा।
मैं doctor Nitesh Kaura health for you clinics में कार्यरत ऑर्थोपेडिक कंसल्टेंट सर्जन हूँ। हमारे क्लिनिक पे हर प्रकार की ऑर्थोपेडिक समस्याओं का इलाज होता है।
Consultant dermatologist doctor Priya Darshini,
I'm Dr. Priyadarshini, Chief Dermatologist. Here we have skin uh, treatments available for all kinds of your skin, hair and nail disorders, including your acne problems and cosmetological problems.
doctor Nilesh Patil जो कि जनरल लैप्रोस्कोपिक सर्जन है।
मैं doctor Nilesh Patil, general and laparoscopic surgeon N for you में कार्यरत हूँ। हमारे यहाँ पर सर्जरी रिलेटेड सारी बीमारियों का इलाज होता है।
लैबोरेटरी फैसिलिटीज जो कि हमारे lab head doctor Anand Jaiswal take care करते हैं।
मैं डॉक्टर आनंद हूँ, मैं कंसल्टेंट पैथोलॉजिस्ट हूँ, रिटायर्ड नेवी ऑफिसर हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो मशीनें रखी हैं वो स्टेट ऑफ द आर्ट है। ये आप देख सकते हैं, ये हमारी जो सीबीसी की मशीन है वो जापानीज मशीन है। फिर ये हमारे हार्मोन एनालाइजर है।
हमारे यहाँ पे लेजर फिजियोथेरेपी की फैसिलिटीज भी अवेलेबल है। अल्ट्रासाउंड की भी फैसिलिटीज अवेलेबल है। हम यहाँ पे ईसीजी और इकोकार्डियोग्राफी की फैसिलिटीज भी रखते हैं और बोन मिनरल डेंसिटोमीटर जो कि डेक्सा स्कैन की फैसिलिटीज भी अवेलेबल है। Health for You multi speciality clinic में ये सारी सुविधाएं अवेलेबल है। Health for You is a complete solution to your health.
जय हिंद। मैं YAMIN NEWS ANDAMAN 24X7 में आप सभी का स्वागत करता हूं। डीसी ऑफिस से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है जिसके बारे में हम आप लोगों को बताना चाहेंगे। दक्षिण अंडमान जिला मजिस्ट्रेट कार्यालय द्वारा आज यानी 1 अक्टूबर 2024 को एक सूचना जारी की जाती है, जहां पर यह बताया जाता है कि आर के नाला जो मिडिल स्ट्रेट से 10 किलोमीटर की दूरी पर है, इसे पब्लिक की सुरक्षा के लिए पूरी तरीके से अभी आवाजाही के लिए बंद किया जाता है। यानी किसी भी प्रकार की इस पर यातायात की आवाजाही नहीं होगी अगले आदेश तक, और इस आदेश को तुरंत लागू किया गया है। हम आपको बता दें कि लोहे की बनी यह बहुत पुरानी आर के नाला की जो ब्रिज है, इसके निचले हिस्से में दरारें पड़ने की वजह से यातायात को आज पूरी तरीके से रोक दिया गया है, जिससे यह ब्रिज से पार होने वाले तमाम पर्यटकों तथा स्थानीय निवासियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सूत्रों से हमें यह भी पता चला है कि आज सुबह बाराटांग में बहुत सारे लोग, खासकर पर्यटक, करीब 250 से ज्यादा वहां फंस गए थे क्योंकि R K NALLAH BRIDGE पर दरारें पड़ गई थी, जिससे स्थानीय निवासियों के अलावा पर्यटकों को भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। सूत्रों से हमें यह भी पता चला कि कई पर्यटक जिन्हें आज दोपहर की फ्लाइट से मुख्य भूमि जाना था, उनके फ्लाइट्स भी छूट चुके हैं तथा कई लोग जो इमरजेंसी सेवाओं के लिए हमारे शहर यानी श्री विजयपुरम की ओर आ रहे थे, उन्हें भी देरी होने की वजह से काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। दोपहर से ही सोशल मीडिया में हम देख रहे हैं कि कई सारे क्लिपिंग्स सर्कुलेट हो रहे हैं, जहां पर बाराटांग में फंसे कई यात्रियों ने अपनी-अपनी बातें रखी कि वह कितने परेशानियों से वहां अपना समय व्यतीत कर रहे हैं और साथ ही प्रशासन से यह भी मांग कर रहे हैं कि उन्हें जल्द से जल्द श्री विजयपुरम पहुंचाया जाए ताकि उनके जरूरी काम वे कर सकें। सोशल मीडिया में कुछ फोटोज और वीडियोस भी सर्कुलेट हो रहे हैं जो R K NALLAH के आसपास की है, मगर हम आप लोगों को वह फोटोज या वीडियोस नहीं दिखाना चाहते क्योंकि कानूनी तौर पर इसकी मनाही है। जब सरकार किसी चीज को मना करती है तो हमें एक जिम्मेदार नागरिक होने के नाते ऐसे फोटोज और वीडियोस को कभी भी सोशल मीडिया में नहीं दिखानी चाहिए, क्योंकि सरकार किसी कारण ही यह नियम बनाती है और हमें उन नियमों का पालन भी अवश्य करना चाहिए। आखिर ब्रिज के निचले हिस्से में दरारें आने की वजह क्या है? हमें पूरा यकीन है कि हमारी प्रशासन इस पर जरूर इन्वेस्टिगेट करेगी। फिलहाल अब तक की ताजा खबर के अनुसार हमें यह पता चला है कि ब्रिज को अस्थायी तौर पर ठीक कर दिया गया है, यानी कि टेम्परली वह ब्रिज अभी ठीक है, जिससे वहां फंसे तमाम यात्रियों तथा उनके गाड़ियों को वहां से सुरक्षित निकाल लिया गया है और वे तमाम लोग जो है श्री विजयपुरम शहर की ओर रवाना भी हो चुके हैं। हम धन्यवाद करते हैं हमारे प्रशासन की, जिन्होंने स्थिति की नाजुकता को समझते हुए फिलहाल के लिए R K NALLAH BRIDGE से किसी भी प्रकार की यातायात को पूरी तरीके से बंद कर दिया है ताकि कोई भी दुर्घटना ना हो भविष्य में। इसके अलावा प्रशासन ने यह भी सूचना जारी की है कि अगले आदेश तक यहां पर किसी भी प्रकार की यातायात की आवाजाही नहीं होगी। हम उम्मीद करते हैं कि हमारी प्रशासन जल्द ही R K NALLAH BRIDGE को रिपेयर कर इसे पूरी तरह यातायात के लिए सुरक्षित कर देगी, क्योंकि नेशनल हाईवे 4 एकमात्र जरिया है तमाम अंडमान निकोबार के निवासियों के लिए, जो दक्षिण अंडमान से मध्य व उत्तरी अंडमान को जोड़ता है और R K NALLAH BRIDGE इसकी एक अहम कड़ी है। अगर यह यातायात के लिए पूरी तरह बंद हो जाए तो अंडमान निकोबार के निवासी दक्षिण अंडमान से मध्य व उत्तर अंडमान सड़क रास्ते में नहीं जा पाएंगे और ना ही वहां से लोग इस ओर आ पाएंगे जब तक कि इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं बन जाता। तो ये बहुत जरूरी हो जाता है कि R K NALLAH BRIDGE जितनी जल्दी हो ठीक हो, जिससे न सिर्फ पर्यटक बल्कि अंडमान निकोबार के निवासियों के लिए भी सहूलियत रहे।
इसके अलावा प्रशासन ने यह भी सूचना जारी की है कि अगले आदेश तक यहां पर किसी भी प्रकार की यातायात की आवाजाही नहीं होगी। हम उम्मीद करते हैं कि हमारी प्रशासन जल्द ही R K NALLAH BRIDGE को रिपेयर कर इसे पूरी तरह यातायात के लिए सुरक्षित कर देगी, क्योंकि नेशनल हाईवे फोर एकमात्र जरिया है तमाम अंडमान निकोबार के निवासियों के लिए जो दक्षिण अंडमान को मध्य व उत्तरी अंडमान से जोड़ता है और R K NALLAH BRIDGE इसकी एक बहुत ही अहम कड़ी है। अगर यह यातायात के लिए पूरी तरह बंद हो जाए तो अंडमान निकोबार के निवासी दक्षिण अंडमान से मध्य व उत्तरी अंडमान सड़क रास्ते से नहीं जा पाएंगे, ना ही वहां से लोग इस और आ पाएंगे जब तक कि इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं बन जाता। तो यह बहुत जरूरी हो जाता है कि R K NALLAH BRIDGE जितनी जल्दी हो ठीक हो, जिससे न सिर्फ पर्यटक बल्कि अंडमान निकोबार के निवासियों के लिए भी सहूलियत रहे। इसकी अपडेट के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। R K NALLAH BRIDGE से जुड़ी जो भी खबरें होंगी हम आप लोगों तक अवश्य पहुंचाएंगे। फिलहाल मैं YAMIN, NEWS ANDAMAN 24X7, जय हिंद।